नमस्कार दोस्तों, मैं हरेश राय सिंघानी आपका स्वागत करता हूं यूसीए के इस अनोखे प्लेटफॉर्म पर। हम computer पर अभी बहुत सारे टॉपिक्स पर बात कर चुके हैं, जैसे hardware, software, input device, output device. आज हम बात करेंगे इंटरनेट पर। जी हाँ, अभी हम लास्ट जब टॉपिक पे बात कर रहे थे तो हमने लैन, वैन और मैन पे बात की थी। तो वाइड एरिया नेटवर्क जो होता है वो एक प्रकार का इंटरनेट ही होता है। चलिए आइए हम यहाँ देखते हैं। जब एक दूसरे से जुड़े संगणकों का एक विशाल विश्वव्यापी नेटवर्क या जाल है जिसे हम इंटरनेट कहते हैं। इसमें कई संगठनों, विश्वविद्यालयों आदि के और सरकारी, निजी computer आपस में जुड़े हुए होते हैं। इंटरनेट से जुड़े हुए computer और आपस में अंतर्जाल नियमावली इंटरनेट के जरिए सूचना का आदान प्रदान करते हैं और अंतर्जाल के जरिए मिलने वाली सूचनाओं और सेवाओं को वेब पेज, ईमेल और बातचीत सेवा के रूप में हम जानते हैं। इनके साथ साथ चलचित्र, संगीत, वीडियो के इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप का आदान प्रदान भी इंटरनेट के माध्यम से होता है। तो कुल मिला के हम इंटरनेट के माध्यम से ईमेल भेज सकते हैं, वीडियो का आदान प्रदान कर सकते हैं या किसी से वीडियो चैटिंग कर सकते हैं। ये सारे काम हम इंटरनेट के माध्यम से कर सकते हैं। अब अपन बात करते हैं इसके संक्षिप्त इतिहास की। तो इसके लिए आपको याद रखना होगा 1973 का वर्ष, 1973 का वर्ष। तो देखिए, अमेरिकी सेना की सूचना और अनुसंधान संबंधी जो आवश्यकताएं थी उनको ध्यान में रखते हुए 1973 में अमेरिका में एक एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई और इस शुरुआत का उद्देश्य था computer द्वारा विभिन्न प्रकार की तकनीकी और प्रौद्योगिकी को एक दूसरे से जोड़ा जाए। जी हाँ, याद रखिएगा, इसका 1973 में अमेरिका में एक एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी ने कार्यक्रम की शुरुआत की और उस कार्यक्रम का उद्देश्य था कंप्यूटरों के द्वारा विभिन्न प्रकार की तकनीकी और प्रौद्योगिकी को एक दूसरे से जोड़ा जाए और एक नेटवर्क बनाया जाए। जी हाँ, computer प्रौद्योगिकी को आपस में जोड़कर एक नेटवर्क बनाया जाए जिसका उद्देश्य संचार संबंधी मूल, मतलब computer प्रोटोकॉल को एक साथ एक ही समय में अनेक कंप्यूटरों पर नेटवर्क के माध्यम से देखा या पढ़ा जा सके। मतलब जो बहुत सारे कंप्यूटरों पर किसी भी चीज़ को एक ही समय में देखा और पढ़ा जा सके, इसका मुख्य उद्देश्य था।
और जिसे आगे चलकर हमने इंटरनेट का नाम दिया। अब देखिए, इंटरनेट जो है, सिर्फ हमें लगता है कि इंटरनेट दुनिया में एक इकलौता होगा, ऐसा नहीं है। लगभग हर देश का अपना इंटरनेट है। और 1986 में अमेरिका की नेशनल साइंस फाउंडेशन ने अमेरिका की नेशनल साइंस फाउंडेशन ने NSFN नेट का विकास किया, जो आज के इंटरनेट पे संचार सेवाओं की रीढ़ है। एक सेकंड में 45 मेगाबाइट, जी हाँ, याद रखने योग्य बात है कि एक सेकंड में 45 मेगाबाइट संचार सुविधा वाली इस प्रौद्योगिकी के कारण 12 अरब मतलब 12 बिलियन सूचना पैकेट्स को एक महीने के अंदर नेटवर्क पर आदान प्रदान करने के लायक सक्षम बना दिया गया और और इसे और अधिक तेज करने के प्रयास भी किए जाने लगे। इस प्रौद्योगिकी को अधिक तेज और गति देने के लिए नासा और ऊर्जा विभाग ने अनुसंधान किया और NSI नेट और ES नेट जैसी सुविधाओं से इसका विकास किया गया। मतलब अब इसका सब इंटरनेट बना तो लिया आपने, बहुत सारे सिस्टमों को आपस में जोड़कर एक ही समय में उसमें बहुत सारी सूचनाएं लेने और देने का काम तो आपने कर लिया, लेकिन अब बात कहाँ आ गई कि इसकी स्पीड को और कैसे बढ़ाया जाए। तो देखिए, वो सब भी चलता ही रहा, लगभग स्पीड को बढ़ाने का भी काम चलता रहा। और भारत में जो इंटरनेट आता है वो 1980, जैसे मैंने कहा आपको 1973 का वर्ष याद रखना है, तो याद रखिएगा भारत में जो इंटरनेट की सुविधा जो आती है वो कब आती है, 1980 के दशक में। भारत में इंटरनेट जो आता है 1980 के दशक में आता है, जब एरनेट, एजुकेशन एंड रिसर्च नेटवर्क, यहाँ एरनेट का आपको याद रखना पड़ेगा नाम, जो है एजुकेशनल एंड रिसर्च नेटवर्क को सरकार इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग और संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र उन्नति कार्यक्रम UNEP, United Nations Development Programme की ओर से इसका शुरुआत किया गया, इसको प्रोत्साहित किया गया। और सामान्य उपयोग के लिए इंटरनेट जो है वो 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से उपलब्ध हुआ। जी हाँ, पहले जो इंटरनेट 1980 के दशक में दिया गया था भारत को, वो सिर्फ रिसर्च आदि के क्षेत्र में ही काम आता था या शिक्षा के क्षेत्र में। हम जैसे साधारण लोगों के लिए जो घर बैठे हैं इंटरनेट का उपयोग कर रहे हैं, उनके लिए जो इंटरनेट की शुरुआत होती है वो होती है 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को, और वो भी होती है VSNL के सहयोग से। याद रखिएगा, VSNL विदेश संचार निगम लिमिटेड, जैसे आपका BSNL होता है, जैसे आपका BSNL है, बीएसएनएल, एमटीएनएल, वैसे ही आपका है वीएसएनएल। जी हाँ, बीएसएनएल को कहते हैं भारत संचार निगम लिमिटेड। कुछ लोग मजाक में इसे कहते हैं भाई साहब नहीं लगेगा, क्योंकि फोन ही नहीं लगता है। तो भारत संचार निगम लिमिटेड पूरे भारत के जो गांव हैं, शहर हैं, उनमें इंटरनेट और मोबाइल सेवा या कम आपकी टेलीफोन सेवा प्रदान करने का कार्य करता था उन्नीस सौ पचानवे में। उसके बाद आता है एमटीएनएल, महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड। भारत के जो चार बड़े महानगर हैं, चेन्नई, दिल्ली, मद्रास, चेन्नई सॉरी चेन्नई को मद्रास कहा जाता था पहले, कलकत्ता और बॉम्बे। तो इन चार शहरों में इंटरनेट ये देगा। इसी प्रकार जो विदेशों से इंटरनेट या जो सेवाएं आएंगी वो वीएसएनएल के थ्रू आएंगी, विदेश संचार निगम लिमिटेड के थ्रू आएंगी। अब बात करते हैं इंटरनेट। इंटरनेट किसी संगठन के भीतर computer का एक ऐसा नेटवर्क है और computer के बीच कुछ संबंधी संगठनों में से एक नेटवर्क है, मतलब computer को आपस में जोड़ने की एक व्यवस्था है। अब इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी का उपयोग हम करते हैं, बार बार ये शब्द आएंगे आपके सामने, जैसे फायरवॉल। तो फायरवॉल computer सिस्टम या नेटवर्क का एक हिस्सा ही है। जैसे हमारा जो computer है या नेटवर्क है उसके एक, एक छोटे हिस्से को हम क्या कहते हैं, फायरवॉल, जिसका निर्माण अनाधिकृत उपयोग को रोकने के लिए किया जाता है। मतलब कोई आपके इंटरनेट का अनाधिकृत रूप से उपयोग ना करे, इसलिए हम किसका उपयोग करते हैं, फायरवॉल का उपयोग करते हैं। ये क्या करता है, सभी संदेशों की जांच करता है और सुरक्षा मापदंडों को पूरा नहीं करने पर उन्हें रोक देता है। अगर कोई भी ऐसा मापदंड, ऐसा कोई भी डेटा है जो सुरक्षा के मापदंड को पूर्ण नहीं कर रहा है, उसको फायरवॉल ऑटोमेटिक ब्लॉक कर देता है, रोक देता है। अब हम बात करते हैं डीएनएस की, डोमेन नेम सिस्टम। याद रखिएगा डीएनएस का मतलब यहां पर है domain name system. Domain name system, आप इसको नेम भी कह सकते हैं। computer सेवाओं या किसी इंटरनेट या किसी निजी नेटवर्क से जुड़े संसाधनों के लिए एक क्रमिक नामकरण प्रणाली है। जी हाँ, जैसे हम हर सिस्टम को अपना कुछ, अब बहुत सारे अगर सिस्टम लाखों करोड़ों अरबों सिस्टम जुड़े होंगे तो हम कैसे पहचानेंगे गड़बड़ कहाँ हो रही है, तो उसके लिए हमें उन्हें एक नाम देना होता है। यह नाम देने की प्रक्रिया ही जो होती है वो डीएनएस कहलाती है, डोमेन नेम सिस्टम कहलाती है। वो आपकी एक पहचान है बेसिकली। तो पूरी दुनिया में अगर आपके उपकरणों की पहचान है तो वो किससे है, डीएनएस से, डोमेन नेम सिस्टम से।
अब देखिए कुछ प्रसिद्ध डोमेन नेम इस प्रकार हैं, जैसे dot jobs, dot O R G, dot net, dot gov. तो जैसे कोई भी सरकारी एजेंसी होगी तो उसके लिए क्या उपयोग में लाया जाएगा, तो उसके लिए क्या उपयोग में लाया जाएगा, डॉट गोव। कोई भी संस्था जो सरकारी है उसके आगे लिखा लिखा होगा डॉट जी ओ वी। जैसे आप देखते हैं, आप जब भी कोई एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं भारत सरकार का, राजस्थान सरकार का, तो Rajasthan dot N I C dot gov dot in, तो यह है भारतीय और राजस्थान सरकार की वेबसाइट होने की सूचना हमें देता है। अब कोई प्राइवेट संगठन है तो वो ओ आर जी लगा सकता है, डॉट कॉम लगा सकता है। कोई नौकरी देने वाली वेबसाइट्स हैं तो वो डॉट जॉब्स लगाती हैं। निजी हैं तो वो नेम भी लिख सकती हैं अपना। इन जो है यहाँ पर इनका उपयोग हम जो करते हैं वो किसके लिए करते हैं, भारत के लिए। डॉट ई डी यू का मतलब हो जाता है एजुकेशन या शैक्षणिक, डॉट कॉम का मतलब होता है वाणिज्यिक व्यापार, डॉट एम आई एल मतलब सैन्य वेबसाइट जो होती है एम आई एल के लिए उपयोग में आती है, डॉट नेट का जो उपयोग होता है वो नेटवर्क संगठन के लिए होता है, और डॉट बिज मतलब बिजनेस व्यापारिक संगठनों के लिए होता है। ठीक है, फिर हम आते हैं यूआरएल पर, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, कई बार शॉर्ट फॉर्म भी पूछ ली जाती हैं, तो याद रखिएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यह एक वेब पृष्ठ का पता होता है। किसी भी वेब पेज या पृष्ठ के पते को हम क्या कहते हैं, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यूआरएल। या अन्य शब्दों में इंटरनेट पर हर फाइल का पता निर्दिष्ट करना होता है जिसे हम यूआरएल कहते हैं। इसे हम तीन भागों में बांटते हैं यूआरएल को। पहला होता है एचटीटीपी, उसके बाद नंबर दो पर आता है आईपी एड्रेस। जैसे यहाँ आईपी एड्रेस हो जाएगा www.uca, तो UCA उदयपुर कोचिंग एकेडमी, यहाँ क्या हो जाएगा आईपी एड्रेस या आईपी पता। फिर उसके बाद डोमेन नेम, आप डॉट कॉम भी लगा सकते हैं, जैसे U C A dot com, U C A dot in, अगर सरकारी होता तो डॉट इन लग जाता, डॉट ओ आर जी हम लगा सकते हैं, अलग अलग चीज़ों का हम यहाँ लगा सकते हैं। अब चलिए हम जब गूगल पर किसी भी चीज़ को ढूंढते हैं, गूगल है, मोजिला फायरफॉक्स है, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, वेब ब्राउज़र। जी हाँ, वर्ल्ड वाइड वेब पर सूचना प्राप्त करने में मददगार सॉफ्टवेयर को हम क्या कहते हैं, ब्राउज़र कहते हैं। जब जब भी हम कोई सूचना सर्च करते हैं तो उसके लिए हमें एक ब्राउज़र की आवश्यकता होती है। तो ये ज, इन सूचना को प्राप्त करने के लिए जो भी मददगार सॉफ्टवेयर है उन्हें हम क्या कह देते हैं, ब्राउज़र जैसे Netscape Navigator, internet protocol, Internet Explorer सर्वाधिक प्रचलित ब्राउज़र हैं। यह एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो एच टी एम एल और उससे संबंधित प्रोग्रामों को पढ़कर आपके लिए डेटा को ढूंढ कर निकालता है। उसके बाद है ईमेल। इसे पूरा नाम जो है वो कहा जाता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। इसका जो संक्षिप्त रूप है इलेक्ट्रॉनिक मेल का उसे हम ईमेल कहते हैं। तो किसी भी सूचना को भेजने के लिए हम क्या करते हैं, ईमेल का उपयोग करते हैं। कुछ प्रसिद्ध ईमेल जो हैं वो ऐसे हैं जैसे जैसे जीमेल। जैसे आपने अपना ईमेल या जीमेल बना रखा होगा तो आप जैसे मेरा खुद का है Parth dot R A I H at the rate Gmail dot com या R A I H fifty six at the rate Yahoo dot com. कुछ एग्जाम्पल मैं यहाँ लिख देता हूँ, Parth dot R A I H at the rate Gmail dot com या R A I H fifty six at the rate Yahoo dot in dot in. तो देखिए ये दो एग्जाम्पल मैंने लिखे हैं, मेरे अपने ईमेल एड्रेस हैं। पहला है Parth dot R A I H at the rate Gmail dot com और दूसरा है R A I H at the rate Yahoo dot in. तो इन यहाँ बता रहा है इंडिया के बारे में। अगर ये मैं चाहता तो यूएस रख सकता था, एयू रख सकता था, ऑस्ट्रेलिया कहलाता वो। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं search engine. Search engine web website पर चल रहा एक प्रकार का स्पेशल प्रोग्राम है जो उपयोगकर्ता की आवश्यकता, जानकारी व अन्य सूचनाओं को वेब पर वेबसाइट से तलाश कर आपको प्रदान करता है। उदाहरण के लिए जैसे गूगल और याहू आदि। तो देखिए यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल भी आपको लगभग हर चीज़ के साथ दिए गए हैं, आप उन्हें लगातार देख सकते हैं। उसके बाद है हमारे पास यातायात भीड़ या ट्रैफिक कंजक्शन। जी हाँ, ट्रैफिक कंजक्शन कहेंगे, ज़्यादा ठीक रहेगा आपके लिए। जहाँ भी कोई उपयोगकर्ता को एक ही समय में इंटरनेट से कनेक्ट हो रहे हों या इंटरनेट सेवा प्रदान की केबलें उपयोगकर्ताओं की अधिकतम गति का समर्थन करने में सक्षम नहीं हो, तो ऐसी घटना को हम ट्रैफिक जाम कह देते हैं। तो उसे हम ट्रैफिक कंजक्शन भी कह सकते हैं। अब देखिए इंटरनेट से जुड़ी हुई कुछ यहाँ शब्दावली है, जैसे अटैचमेंट। तो आप ईमेल पे अगर कोई भी फाइल जोड़कर भेज रहे हैं तो हम उसे क्या कह देते हैं, उसका अटैचमेंट।
उसके बाद है आस्की। फुल फॉर्म अक्सर पूछ ली जाती है। आस्की का मतलब है American standard code for information interchange. जी हाँ, आस्की याद रखिएगा, आपको आस्की की फुल फॉर्म याद रखना आवश्यक है। यहाँ आस्की का मतलब है American standard code for information interchange. जी हाँ, यह नोटपैड में सुरक्षित किए जाने वाले टेक्स्ट या या बाय डिफॉल्ट फॉर्मेट है, और जब आप नोटपैड में किसी टेक्स्ट को प्राप्त कर रहे हैं तो वह फॉर्मेट आस्की होगा। चलिए, और आज जो आप बहुत सारी जो लैंग्वेज देख रहे हैं वो आस्की पर ही बन रही हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है ऑटो कंप्लीट। जब हम किसी चीज़ को ऑटोमेटिक पूरा कर लें, ऑटो कंप्लीट कर लेते हैं, तो उसे कहा जाता है। यह सुरक्षित ब्राउज़र की एड्रेस बार में होता है और इससे शुरू में कुछ डेटा टाइप करते ही यूआरएल पूर्ण हो जाता है। जैसे मैं कोई भी लिखूं, जैसे मेरे अक्सर वेबसाइट खुली हुई रहती है, मैं जैसे ही लिखता हूं या कोई फॉर्म भरता हूं तो जैसे ईमेल पे मैं आर लिखता हूं तो मेरा पूरा ईमेल एड्रेस वहां आ जाता है, या एड्रेस जब मैं लिखना चाहता हूं थ्री लिखता हूं तो वहां पैंतीस बटा तेईस रजतपथ मानसरोवर जयपुर पूरा ऑटोमेटिक आ जाता है। तो इसे कहते हैं ऑटो कंप्लीट या ऑटो फिल। उसके बाद है Antivirus प्रोग्राम। तो बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो वायरस को ढूंढने का काम करते हैं, वो Antivirus प्रोग्राम कहलाते हैं। बैंडविड्थ मतलब हमारे यहाँ इंटरनेट द्वारा इंटरनेट की स्पीड मापने की जो सिस्टम है उसे हम बैंडविड्थ कह देते हैं। बैंडविड्थ जितना अधिक होगा इंटरनेट की स्पीड उतनी ही क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी। जी हाँ, याद रखिएगा, बैंडविड्थ जितनी ज़्यादा होगी इंटरनेट की स्पीड उतनी अधिक होगी, जबकि बैंडविड्थ जितनी कम होगी इंटरनेट की स्पीड भी कम हो जाएगी। तो अधिक बैंडविड्थ हमें चाहिए होती है। जैसे अब हम बात करें two G, three G, four G, five G आपने सुना होगा, तो टू जी में जो बैंडविड्थ होती थी वो सोलह सौ से अठारह सौ के आसपास होती थी, थ्री जी में अठारह सौ से दो हज़ार हो गई, फोर जी में दो हज़ार से बाईस सौ, तेईस सौ तक चली गई, और फाइव जी में जो है ये पच्चीस सौ की बैंडविड्थ से क्रॉस हो जाएगी। तो देखिए इस प्रकार भी हम इंटरनेट की स्पीड का पता लगा सकते हैं। उसके बाद है बुकमार्क। बुकमार्क में स्थित विशेष लिंक जो किसी विशेष सेशन में लिंक बनाने में मदद करते हैं, और इंटरनेट एक्सप्लोरर में यह फेवरेट कहलाता है। इंटरनेट एक्सप्लोरर में हम बुकमार्क को क्या कह देते हैं, फेवरेट। फिर उसके बाद हमारे हमारे पास है कैशे या टेम्परेरी इंटरनेट एक्सप्लोरर। सर्फिंग के दौरान वेब पेज और उससे संबंधित चित्र एक अस्थायी भंडार में ट्रांसफ़र हो जाते हैं, तब यह हटते नहीं हैं, तब तक उन्हें हटाया न जाए या रिप्लेस न किया जाए। एक ही वेबसाइट पर उतना ही आसान होता है क्योंकि सामान कंटेंट डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं होती। आप अलग अलग साइट्स पर विजिट कर रहे हों तो ये फाइल अपनी स्पीड कम कर देती हैं। उसके बाद हमारे पास है कुकी। कुकी वो नहीं जिसे हम बिस्कुट को भी कई बार कुकी कह देते हैं। यहाँ कुकी से अर्थ है यह वेब सर्वर द्वारा भेजा गया डेटा होता है जिसे ब्राउज़र द्वारा सर्वर के computer में एक संचिका में स्टोर, संचिका मतलब स्थान पर स्टोर कर लिया जाता है। उसके बाद हमारे पास है डिमॉड्यूलेशन, मॉडेम। अब देखिए मॉडेम जो है वो क्या करता है, मॉडेम हमारा यहाँ बहुत सारे अलग अलग कार्य करता है। एनालॉग सिस्टम एनालॉग सिस्टम को डिजिटल में और डिजिटल को एनालॉग में बदलने का कार्य करता है। तो देखिए अब यहाँ पर हमारे पास मॉडेम से जो प्राप्त एनालॉग डेटा है उसे डिजिटल डेटा में बदलने की प्रक्रिया को डीमॉडुलेशन कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है डाउनलोड। किसी भी डेटा को computer से प्राप्त करना या अपने सिस्टम में ले आना डाउनलोड करना कहलाता है। चलिए उसके बाद है क्षेत्रीय नाम पंजिका। किसी भी कंपनी को अपनी विशिष्ट पहचान कायम रखने के लिए कंपनी का नाम पंजीकरण करना होता है, जिसे जिससे या यह कार्य जो होता है किसी सर्विस प्रोवाइडर की देखरेख में किया जाता है। उसके बाद हमारे पास है ई कॉमर्स। जी हाँ, आप आजकल कोई भी चीज़ें बहुत अभी चल रही हैं, जैसे ग्रेट बिलियन डेज सेल चल रही है या बहुत सारी सेल जो है इंटरनेट पे आजकल चल रही है, अमेजन है, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो आपको आपको बहुत सारा डेटा या बहुत सारी चीज़ें उपलब्ध करा रही हैं बहुत कम दामों पर। तो इंटरनेट के माध्यम से कोई भी चीज़ या खरीद फरोख्त करना ई कॉमर्स कहलाता है। अमेजन इसकी एक अच्छी उदाहरण हम कह सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है होम पेज। वेब ब्राउज़र से किसी भी साइट को ओपन करते ही जो पृष्ठ सामने खुलता है उसे हम होम पेज कहते हैं। पहला पेज कह सकते हैं। किसी वेबसाइट के पहले पेज को हम क्या कहते हैं, होम पेज। उसके बाद हमारे पास है FAQ, frequently asked question. तो कुछ क्वेश्चन आप, आप जब भी कोई फॉर्म भरते हैं या आप जब कोई भी वेबसाइट अपडेट करते हैं तो वो आपसे कुछ सवाल पूछता है जिन्हें हम FAQ कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है डायल अप कनेक्शन। एक computer से मॉडेम द्वारा इंटरनेट से जुड़े किसी अन्य computer से स्टैंडर्ड फोन लाइन पर कनेक्शन को डायल अप कनेक्शन कहा जाता है। जी हाँ, साधारण computer से अगर आप इंटरनेट प्राप्त कर रहे हैं तो उसे हम डायल अप कनेक्शन कह देते हैं। नेक्स्ट है डायल अप नेटवर्किंग। यहाँ हम लोग पर्सनल computer के माध्यम से जुड़े होते हैं, जबकि डायल अप कनेक्शन में हम किससे जुड़े होते हैं, अपने आ, मोबाइल के माध्यम से जुड़े होते हैं।
नेक्स्ट है डायरेक्ट कनेक्शन। किसी computer या लैन और इंटरनेट के बीच में स्थायी संपर्क को डायरेक्ट कनेक्शन कहा जाता है। उसके बाद हमारे पास है संचिका, ये शब्द काफी आया है, तो संचिका में याद रखिएगा H T M L hyper text markup language, hyper text markup language world wide web पर डॉक्यूमेंट के लिए प्रोग्राम होने वाली मानक मार्कअप लैंग्वेज है, या एक प्रकार की मानक भाषा है जिसे हम किस पर उपयोग करते हैं, इंटरनेट पर। नेक्स्ट है हमारे पास H T T P, hyper text transfer protocol. World wide web पर सर्वर से किसी भी यूजर तक दस्तावेज को ट्रांसफर करने वाला कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल HTTP कहलाता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल कहलाता है। आज हम बात करेंगे माइक्रोसाॅफ्ट ओफिस। जी हाँ, माइक्रोसाॅफ्ट ओफिस एक लोकप्रिय ऑफिस स्वीट है। माइक्रोसाॅफ्ट ओफिस एक ऐसा पैकेज है जिसके द्वारा ऑफिस के सभी कार्य किए जा सकते हैं। तो याद रखिएगा, ऑफिस के सभी कार्य करने के लिए हमारे पास एक स्वीट है जिसे हम क्या कहते हैं, माइक्रोसाॅफ्ट ओफिस स्वीट। हम जानते हैं कि ऑफिस में कई तरह के काम होते हैं, जैसे कोई किसी पत्र का प्रारूप तैयार करना हो गया, या गणना करना हो गया, चित्र बनाने के कार्य हो गए, डेटाबेस प्रबंधन हो गया, उसका प्रस्तुतिकरण हो गया, ईमेल आदि को भेजना हुआ। इन सभी कार्यों को computer के माध्यम से करने के लिए एक computer का पैकेज, सॉफ्टवेयर का पैकेज तैयार किया गया है जिसे माइक्रोसाॅफ्ट ओफिस कहा जाता है। तो देखिए, माइक्रोसाॅफ्ट ओफिस के अंतर्गत जो जो सॉफ्टवेयर हमारे पास आते हैं वो हैं Microsoft Excel, Microsoft OneNote, Outlook, Word और पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। जैसा कि मैंने आपसे यहाँ पहले कहा था कि इसके माध्यम से हम कई काम कर सकते हैं, जैसे किसी चीज़ का प्रारूप तैयार करना, गणना करना, सुचित्रित करना, प्रस्तुतिकरण देना या डेटाबेस प्रबंधन। तो इन सब कार्यों को करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट, अब देखो यहाँ पर स्वीट कह रहा है, स्वीट मतलब बहुत सारे छोटे-छोटे सॉफ्टवेयरों का समूह है। तो यहाँ पांच सात सॉफ्टवेयर आपको एग्जाम्पल दिखाए गए हैं, इनके एक्सटेंशन मैं आपको ऊपर भी करवा चुका हूँ। तो इसके ये सब माइक्रोसाॅफ्ट ओफिस कहलाते हैं मिलकर। और अगर सिर्फ एक एक बात करें तो ये आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल कहलाएगा, माइक्रोसॉफ्ट वन नोट कहलाएगा, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक कहलाएगा, वर्ड कहलाएगा और पावर पॉइंट कहलाएगा। चलिए इसके इतिहास की बात करते हैं। तो उन्नीस सौ नवासी में, 89 में माइक्रोसॉफ्ट ने, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन ने मैक ऑपरेटिंग सिस्टम तैयार किया था। तो देखिए, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये एप्पल कंपनी के लिए तैयार किया गया था। जो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है ये एप्पल कंपनी के लिए, वही जो आप देखते हैं आधा खाया हुआ एप्पल, जिसके मोबाइल आजकल बहुत प्रसिद्ध हैं, लैपटॉप computer बहुत प्रसिद्ध हैं। तो मैक जो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए इसको तैयार किया गया था पहली बार, बाद में माइक्रोसॉफ्ट को लगा नहीं यार ये बहुत काम की चीज़ है, तो इन्होंने अपने सॉफ्टवेयर में उसको उपयोग लाना प्रारंभ कर दिया। उसके एक साल बाद ही, मतलब 1990 में ही इन्होंने ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ के लिए भी प्रारंभ कर दिया। और इसके बाद माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 13 का वर्तमान जो है सं, अभी संस्करण चल रहा है, 7 आया, 10 आया, 12 आया, और अभी जो चल रहा है वो हमारे पास 13 चल रहा है। तो इसके अंदर जो कुछ सॉफ्टवेयर हैं वो प्रमुख सॉफ्टवेयर इस प्रकार हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हो गया, तो इसके अंतर्गत हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस है, माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर। मैं इनके उपयोग भी आपको बता देता हूँ। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो होता है ये टाइपिंग के काम आता है। कोई भी टाइपिंग फाइल, जैसे जो फाइल मैंने बना रखी है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बना रखी है, इसी को हम पावर पॉइंट में भी बना सकते हैं। तो एक एक स्लाइड आएगी, यहाँ पेज आ रहा है वहाँ ये स्लाइड के रूप में आ जाएगा। उसके बाद है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। एक्सेल में हम इसका शीट बना सकते हैं, किसी भी चीज़ की गणना वगैरह करना हो तो उसके लिए आसान होता है। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम भी इसको आप कह सकते हैं। उसके बाद पावर पॉइंट की बात हो चुकी, एक्सेस की बात हो चुकी। माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर और आउटलुक, इनका काम पब्लिशिंग में आता है, किसी भी बुक को बनाने में, उसको डिजाइन करने में इसका काम आता है। फिर है माइक्रोसॉफ्ट लिंक और माइक्रोसॉफ्ट वन नोट, ये भी आपके टाइपिंग में काम आ जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की। तो यहाँ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस स्वीट में शामिल सबसे लोकप्रिय शब्द कोई है तो वो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। जी हाँ, याद रखिएगा, माइक्रोसॉफ्ट स्वीट में सबसे प्रसिद्ध अगर कुछ है तो वो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। इसकी सहायता से टाइपिंग, एडिटिंग, फॉर्मेटिंग व प्रिंटिंग के कार्य किए जा सकते हैं और कार्यालय के दस्तावेजों को सहेज कर रखा जा सकता है। कुछ इस प्रकार दिखाई देता है, आप देखेंगे तो कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। यहाँ पर कॉपी पेस्ट के ऑप्शंस हैं, ये जो है यहाँ से आप अपने फॉन्ट का टाइप बदल सकते हैं, यहाँ से फॉन्ट का साइज आप बदल सकते हैं, इटैलिक करना है, डार्क करना है, अंडरलाइन करना है, किसी चीज़ को ऊपर नीचे लेकर जाना है, छोटा बड़ा वर्ड करना है आपको, तो उसके लिए सारे ऑप्शंस यहाँ आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर जो स्क्रॉल है इससे आप इसको छोटा बड़ा, स्क्रीन को आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो ये आपके सामने इसका चित्र है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का।
उसके बाद बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, इससे हम मैंने कहा कि आप इसका पूरा नाम जो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल या मूल अंग्रेजी उच्चारण है और इसे आप माइक्रोसॉफ्ट एक्स इन इन इंक्सेल कहते हैं। मुख्यतः आप इसे इंक्सेल कहते हैं, सेल के रूप में होता है, रो और कॉलम में होता है। यह स्प्रेडशीट अनुप्रयोग है और इसकी रचना व वितरण माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज और मैक ओएस एक्सेल के लिए किया है। यह अनुप्रयोग माइक्रोसॉफ्ट कहलाता है और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की मुख्य विशेषताओं में इसमें गणना सुविधा, रेखांकन उपकरण, मतलब आप इसके graph, by diagram, pie chart आदि कुछ भी अगर बनाना चाहें और कोई भी गणना अगर आप करना चाहें तो सरलता से इस पर कर सकते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में, एक मिनट, ठीक है, अब देखिए इसकी जो प्रोग्रामिंग भाषा है वो वीबीए होती है, विजुअल बेसिक्स फॉर एप्लीकेशन को शामिल किया गया है और उन्नीस सौ तिरानवे में इसके संस्करण पाँच के बाद से इन पर सबसे व्यापक प्रयोग होने लगा है। मतलब पहले इसका प्रयोग बहुत कम होता था, बहुत टफ होता था, आपको सारे कमांड याद रखने होते थे, लेकिन आजकल तो सीधा आप आप सेलेक्ट करते हुए नीचे तक आए और टोटल हो जाता है, नीचे आपको ऑटोमेटिक टोटल दिख जाता है। तो उसके जो पांचवा वर्जन जब आया उसके बाद से ये अधिक उपयोग में लाया जाने लगा। उसके बाद हमारे पास है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के काम आता है, स्लाइड्स बनती हैं इसमें, और इसका जो पहला संस्करण है वो 22 मई 1990 को बनाया गया। यह विंडोज व एप्पल के मैक ऑपरेटिंग सिस्टम पर कार्य कर सकता था, वर्तमान में दोनों में कार्य करता है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में मुख्यतः रूप से स्लाइड के माध्यम से विषय वस्तु प्रदर्शित की जाती है। यहाँ कुछ ऐसी स्लाइड्स होती हैं, एक दो तीन, आप यहाँ स्लाइड्स देख रहे होंगे। कंट्रोल एम करके हम नई स्लाइड को और यहाँ से ऐड कर सकते हैं, वो चार नंबर हो जाएगी, पाँच नंबर हो जाएगी, छः नंबर हो जाएगी। तो इस प्रकार ये स्लाइड्स जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं तो ये नंबर एक स्लाइड यहाँ खुल जाएगी और जो भी इसमें सूचना है आप उसको प्रेजेंट कर सकते हैं। तो प्रेजेंटेशन के काम में आती है, ऑफिसेज में, ऑफिस का कोई प्रेजेंटेशन हो गया या कॉलेज में कोई प्रेजेंटेशन आपको देना है, कोई अपना चैप्टर सामने रखना है लोगों के, तो वो आप इसके माध्यम से कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस को माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेस के नाम से भी जाना जाता है। यह डेटाबेस प्रबंधन की प्रणाली है। आपके पास बहुत सारी फाइलें हैं, बहुत सारा डेटा है, तो उनको अरेंज करने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस का। और यह उनका विश्लेषण कर कर उसकी रिपोर्ट भी बनाने में सक्षम होता है।
इसके बाद हमारे पास है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक जो है यह माइक्रोसॉफ्ट की ओर से पर्सनल इंफॉर्मेशन मैनेजर है। मतलब अगर आपके कोई पर्सनल इंफॉर्मेशन है जो आपको मैनेज करनी है उनके काम में आता है। और यह दो रूपों में उपलब्ध होता है, एक पृथक पृथक अनुप्रयोग के लिए और दूसरा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के लिए। मतलब दोनों में अलग अलग मिलता है, आपको अलग भी मिल जाएगा माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक और ऑफिस स्वीट में भी मिल जाएगा। और इसका वर्तमान संस्करण जो है माइक्रोसॉफ्ट के लिए वो आउटलुक 2010 है और मैक के लिए 2011 है। तो मतलब 2011 थोड़ा सा अपडेटेड हो जाएगा। तो देखिए, वैसे तो इसका मुख्य उपयोग जो है वो ईमेल भेजने में ही किया जाता है, ज़्यादा लोग इसका उपयोग करते नहीं हैं। लेकिन इसमें calendar, task manager, content manager, note taking, एक पत्रिका और वेब ब्राउजिंग भी शामिल होती है। लेकिन लोग नॉर्मली वेब ब्राउज़र का अलग उपयोग करते हैं, कैलेंडर का उपयोग अलग करते हैं, टास्क मैनेजर का उपयोग अलग करते हैं। लोगों का थोड़ा सा अपना माइंडसेट होता है हर चीज़ के प्रति, उपयोग के प्रति। किंतु इसका उपयोग संपूर्ण अनुप्रयोग के रूप में भी किया जा सकता है। आप सारे काम इस पर कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर बहुत गजब की चीज़ है। इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज सर्वर और माइक्रोसॉफ्ट शेयर पॉइंट सर्वर के साथ काम कर सकता है और साझा मेल बॉक्स और कैलेंडर भी यह उपयोग में आपके लाकर दे सकता है। चलिए, अब हमारे पास कुछ माइक्रोसॉफ्ट की शाॅर्टकट कीज हैं। जैसे माइक्रोसॉफ्ट पे कोई आप काम करना चाहते हैं तो कंट्रोल डब्ल्यू जब आप करते हैं तो उससे क्या होता है, आपकी विंडो जो है वो एक्टिव हो जाती है या कोई डॉक्यूमेंट खुल जाता है। कंट्रोल जेड आप करते हैं तो अंडू होता है, मतलब जो आपने काम किया है आपको उसको कैंसिल करना है तो कंट्रोल जेड आप कर सकते हैं, तो वापस आप पूर्ववत स्थिति में आ जाएंगे। कंट्रोल वाई जो है रीड द लास्ट एक्शन और रिपीट एन एक्शन, मतलब जो आपने काम किया है उसको वापस से आप यहाँ कर सकते हैं। कंट्रोल एस से डॉक्यूमेंट आपका सेव होता है। देखिए, कई बार पूछ ली जाते हैं शॉर्टकट कमांड्स, तो याद रखिए रखिएगा कंट्रोल डब्ल्यू से हम नई विंडो को एक्टिव कर सकते हैं या डॉक्यूमेंट को खोल सकते हैं। कंट्रोल जेड से अंडू एन एक्शन कर सकते हैं, मतलब जो कार्य हमने किया है उसे हम कैंसिल कर सकते हैं, वापस से पूर्ववत स्थिति में जा सकते हैं। कंट्रोल वाई से हम किसी भी कार्य को वापस रिपीट कर सकते हैं। कंट्रोल एस से हम इसे सेव कर सकते हैं। कंट्रोल पी से हम प्रिंट का कमांड दे सकते हैं। कंट्रोल के से इंसर्ट ए हाइपरलिंक। जी हाँ, जैसे मैं कोई वर्ड की फाइल बना रहा हूं और मुझे वहां पर जगह कम है, लेकिन मुझे कोई इमेज दिखानी है, कोई वीडियो आपको दिखाना है, तो मैं उस वीडियो का लिंक वहां डाल दूंगा और जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो वो वीडियो ऑटोमेटिक प्ले हो जाएगा। तो हाइपरलिंक हम किससे डाल सकते हैं, के से। कई बार पूछा हुआ सवाल है, मोस्ट है।
कई बार पूछ लेता है। हाइपरलिंक डालने के लिए किसका उपयोग करेंगे, प्रिंट के लिए किसका उपयोग करेंगे, सेव के लिए किसका उपयोग करेंगे। उसके बाद है ऑल्ट प्लस लेफ्ट का बटन, ये arrow go back open page, मतलब आप एरो से गो बैक जाकर वन पेज पर किसी एक पेज पर जा सकते हैं इसके माध्यम से। उसके बाद है ऑल्ट प्लस राइट, इससे फॉरवर्ड आप वापस किसी पेज पर वापस आ सकते हैं। कंट्रोल सी, ये कॉपी सेलेक्ट होता है, बहुत काम आता है। Control C, control P, control Z, control X, control Y बहुत उपयोगी है। कंट्रोल वी पेस्ट करता है, ये किसी भी चीज को पेस्ट करने का कार्य करता है। मतलब आपने जो चीज कॉपी की है उसको कहीं और आपको किसी और फाइल में रखना हो तो वहां इसको आप पेस्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार हमारे पास है control plus shift plus A, ये फॉर्मेट ऑल लेटर्स कैपिटल, मतलब सारे जो आपके शब्द हैं जो आपने छोटे में, जैसे आप देख रहे होंगे double P L I E S छोटे शब्द लिखे हैं, इनको भी ये क्या कर देगा, कैपिटल कर देगा, एक ही भांति बड़ा कर देगा। इसी प्रकार कंट्रोल बी अगर हम करते हैं तो बोल्ड को रिमूव कर देगा फॉर्मेटिंग। तो आपने अगर किसी को बोल्ड कर रखा है, डार्क कर रखा है, तो उसको क्या कर देगा, लाइट कर देगा। इसी प्रकार control L, control L plus, control F A, ये सारे जो कमांड है computer में भिन्न भिन्न रूप से माइक्रोसॉफ्ट में उपयोग लाए जाते हैं। जैसे कंट्रोल एल का जो हम उपयोग करते हैं वो करते हैं इटैलिक फॉर्मेटिंग को रिमूव करने के। जैसे आपने किसी वर्ड को हल्का सा झुका रखा है, इटैलिक कहते हैं उसको। जैसे मैं लिखूं यहां पर, मैं थोड़ा सा अगर अपना नाम झुका के यहां लिखूं, मैंने हल्का सा शब्दों को झुकाकर लिखा है। अगर इन्हें हमें सीधा करना हो, अगर आप बिल्कुल इनको सीधा लेना चाह रहे हो तो हम इसके हिसाब से इसको सेट यहां कर सकते हैं। इसी प्रकार ऑल्ट प्लस एफ और ए जो है, इन दोनों का उपयोग सेव एज के लिए, किसी भी चीज को सेव करने के लिए होता है। ऑल्ट एस टी और आई का इंसर्ट टेबल और कंटेंट, कोई भी कंटेंट या टेबल आपको इंसर्ट करनी हो उसके लिए इसका उपयोग होता है। ऑल्ट एस टी और आर का उपयोग रिमूव टेबल, जो टेबल आपने डाली है उनको हटाने के लिए होता है। ऑल्ट डब्ल्यू और एफ का उपयोग फुल स्क्रीन या किसी भी डॉक्यूमेंट को देखने के लिए, पूरा उसको देखने के लिए उपयोग में होता है।
फिर है हमारे पास ऑल्ट डब्ल्यू आर, ये रूरल व्यू के लिए होता है। उसके बाद हमारे पास है control shift plus C, copy the formatting of selected text. तो कुल मिला के ये सारे जो कमांड हैं हमारे पास ये काम आते हैं। अब देखिए यहाँ पर लाइन स्पेसिंग के भी कुछ कमांड आपको बता रखे हैं, जैसे कंट्रोल प्लस वन आप दबाते हैं तो एक लाइन की स्पेसिंग कितनी हो जाएगी, एक सिंगल। दो करेंगे तो डबल हो जाएगी और वन एंड हाफ करेंगे, पांच करेंगे तो वो वन एंड हाफ लाइन की स्पेसिंग हो जाएगी। अब आप कहोगे सर वन एंड हाफ यहाँ पे स्पेशली क्यों दे रखा है, तो नॉर्मली जब भी कोई डॉक्यूमेंट बनता है, जो सरकारी डॉक्यूमेंट बनता है, तो उसकी स्पेसिंग जो होती है वो डेढ़ रखी जाती है। चलिए इसी प्रकार अगर कंट्रोल प्लस जीरो करते हैं बारह पॉइंट, तो स्पेस जो होता है वो अबाउ चला जाता है। कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन का निशान आप अगर लगाते हैं तो insert increase font size, font size बढ़ जाएगा, और लेसर देन का अगर आप निशान लगाते हैं तो फॉन्ट साइज छोटा कर देता है। इसी प्रकार ऑल्ट प्लस शिफ्ट प्लस डी के साथ इंसर्ट डेटा फील्ड का ऑप्शन होता है और ऑल्ट शिफ्ट और टी के साथ इंसर्ट टाइम फील्ड का ऑप्शन हमारे पास होता है। चलिए दोस्तों, हम अब नेक्स्ट टॉपिक ले लेते हैं, वायरस और एंटीवायरस। तो जैसे अभी आपने देखा होगा, बहुत सुन रहे होंगे, कोरोना का जो है वायरस फैला हुआ है हर जगह और वायरस जो है बहुत नुकसान पहुंचा रहा है। जब मानव शरीर के लिए वायरस नुकसानदायक है, उसी प्रकार computer के लिए भी वायरस क्या है, नुकसानदायक है। मुझे याद आता है 1990-2000 के दशक में एक वायरस आया था, हैप्पी बर्थडे जोशी। आप इंटरनेट पर कोई भी कार्य कर रहे हैं तो आता था कि today is birthday of mister Joshi, will you wish him और नॉट. मतलब आज मिस्टर जोशी का बर्थडे है, आप इनको विश करना चाहते हैं, तो हम मानवता के नाते यस कर देते हैं, तो वो थैंक यू बोल देता था। फिर कुछ समय बाद फिर वापस से 22 तारीख के आसपास ही आया करता था वायरस। फिर ये वापस आता था 15-20 मिनट बाद कि साहब today is a birthday of mister Joshi, will you wish him और नॉट, आज जोशी जी का बर्थडे है, आप इनको विश करना चाहेंगे। तो मानवता के नाते हम एक बार और विश कर देते हैं। लेकिन जब बार बार ऐसा मैसेज आने लगता है तो हम नो भी करते हैं, और जैसे ही हम इसको नो कर दिया करते थे तो वायरस कहता था you are very cruel, now see the result. मतलब आप बहुत क्या हैं, क्रूअल हैं, दुष्ट हैं, अब आप देखिए उसका रिजल्ट। और ये आपके सिस्टम को ठप कर देता था, सिस्टम को बंद कर देता। किसी भारतीय द्वारा बनाया गया पहला सबसे प्रसिद्ध वायरस, हैप्पी बर्थडे जोशी। तो देखिए वायरस जो है वो बहुत माहिर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होते हैं या ऐसे माहिर लोगों द्वारा बनाए गए सॉफ्टवेयर हैं जो किसी भी computer में प्रवेश करते ही उसके डेटा को खराब कर सकते हैं और कुछ ही समय में आपके computer पर अपना कब्जा कर लेते हैं।
और आपके विंडो को या विभिन्न फाइलों को करप्ट कर सकते हैं, खराब कर सकते हैं, जबकि Antivirus को इंस्टॉल करने से हम वायरस की समस्या से निजात पा सकते हैं। ये Antivirus इन वायरस को ढूंढकर उनको समाप्त कर देता है या क्लीन कर देता है। अब देखिए, जो Antivirus होता है ना, उसके पास उसकी एक डेफिनेशन होती है। बेसिकली वो क्या करता है, उसके पास सारे वायरसों के नाम की लिस्ट होती है और उनकी क्या प्रोग्रामिंग है उसको डिकोड करके वहां रखा जाता है। तो जब हम लोग उसे इंस्टॉल करते हैं तो वह अपनी लिस्ट में से उन नामों को मैच करता है और मैच हो जाने पर वह उन्हें डिलीट कर देता है। लेकिन देखिए, आपने Antivirus जो सॉफ्टवेयर है आपने देखा होगा अक्सर वो अपडेट देते हैं आपको, किसी भी सॉफ्टवेयर का आपको अपडेट दिया जाता है, वो इसी उद्देश्य से माध्यम से दिया जाता है कि आप आज 2019 में सपोज आपने कोई सॉफ्टवेयर डाला, आप इस बात को ऐसे समझिए, आपने 2019 में एक Antivirus डाला तो 2019 तक के जितने भी Antivirus हैं, 2019 तक जितने भी Antivirus आए हैं उन सब में क्या होगा, 2019 तक के वायरस को ही डिटेक्ट करने और उनको पहचानने की क्षमता होगी, क्योंकि वो लिस्ट कब तक की है उसके पास, 2019 तक की। लेकिन जैसे ही 2020 में कोई नया वायरस इन्होंने बना लिया तो 2019 का Antivirus उसे सपोर्ट नहीं करेगा, उसे खत्म नहीं कर पाएगा, उसे ढूंढ नहीं पाएगा, डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए हम यहाँ क्या करते हैं, इसको अपडेट करते हैं लगातार, मतलब नई लिस्ट लगातार इसमें चढ़ाई जाती है, ओवरराइट कर दी जाती है। अब होता क्या है कि जैसे ही Antivirus अच्छी तरह से काम करे, इंटरनेट के माध्यम से उसे डेली अपडेट किया जाए। अब देखिए, डेली अपडेट करना तो हमारे लिए संभव कम होता है, इसीलिए हम क्या करते हैं, उसे कई बार वीकली, मंथली अपडेट करते हैं। तो नए नए जो वायरस बनते हैं उनकी लिस्ट लगातार हमारे Antivirus में अपडेट होती रहती है और हम सरलता से क्या कर पाते हैं, उसको हमारे computer का उससे बचाव कर पाते हैं। अब देखिए, यहाँ पर है वायरस से बचाव। तो किसी भी लुभावने विज्ञापन वाले ईमेल को computer में ओपन नहीं करना चाहिए। सबसे बड़ी चीज़ तो यही है, ईमेल ही आजकल वो माध्यम है जिससे हमारे पास क्या आ रहे हैं, वायरस आ रहे हैं। तो याद रखिएगा, ईमेल पर कोई आपको सस्पेक्टेड लग रहा है, वैसे तो जो आपके नोन है किसी के उनको ही मेल खोलना चाहिए, बाकी अन्य मेलों को नहीं खोलना चाहिए आजकल, उन्हें सीधा डिलीट कर देना चाहिए। और नकली और पायरेटेड सीडी डीवीडी का यूज़ computer में नहीं करना चाहिए, क्योंकि नकली या सीडी पायरेटेड जो डीवीडी होती है उनमें हो सकता है कि उन्होंने पहले से कोई ना कोई वायरस डाल रखा हो। अब देखिए, किसी दूसरे computer की पेन ड्राइव या अपने computer में लगाएं तो उसे पहले Antivirus से स्कैन कर लें। अगर आप कोई पेन ड्राइव किसी और की लगा रहे हैं, पेन ड्राइव आपने देखी होगी, आजकल पेन ड्राइव भी कई प्रकार की आ गई हैं, कुछ इस प्रकार का एक यंत्र होता है पेन ड्राइव, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आपके सिस्टम में लग जाता है। अब ये जो पेन ड्राइव है ये डुअल मोड पेन ड्राइव है, ये है आपके मोबाइल में भी लग सकता है। तो नॉर्मली मैं इसको एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल पे लगाऊं, किसी मोबाइल पर वायरस हो तो हो सकता है कि मेरे मोबाइल पे भी वायरस आने की संभावना बढ़ जाती है। अब देखिए कुछ प्रमुख जो वायरस हैं उनका लिस्ट इस प्रकार है, सवाल पूछ लेता है। रेजिडेंट वायरस, जी हाँ, आपने रेजिडेंसी ईवल एक फिल्म का नाम सुना होगा, उसी प्रकार ये भी है। Multi pirated virus, direct action virus, overwrited virus, overwrite कर देता है चीज़ों को। बूट वायरस, बार बार computer चालू बंद होने लगेगा। Macro virus, directory virus, directory में चला जाता है। पॉलीमॉर्फिक वायरस, फाइल इन्फेक्टेड, मतलब फाइल को इन्फेक्ट कर देगा। एनक्रिप्टेड वायरस, ये कुछ वायरस के प्रकार हैं, जैसे नेटवर्क वायरस हो गया, ये नेटवर्क को अफेक्ट करता है सीधा। तो ये अलग अलग प्रकार के वायरस हैं, जैसे फैट वायरस, वॉर्म, टॉर्जन, ये बहुत आप सुनेंगे, वॉर्म्स, टॉर्जन वगैरह का नाम आप बहुत नॉर्मली आपको देखने के लिए मिलेगा। फिर है लॉजिक बॉम्ब्स। लॉजिक बॉम्ब्स इस, इसलिए मेन बता रहा हूँ, लक्ष्मी बम नाम की फिल्म आ रही है, नाम उसका बदलने की बात हो गई है, तो लॉजिक बॉम्ब्स ये लॉजिक अलग अलग लॉजिक उपलब्ध कराएगा आपके सिस्टम को, तो वो आपको कंफ्यूज करने का इसके माध्यम से प्रयास करेगा। चलिए अब हम बात करते हैं कुछ फंक्शंस की की। computer पर काम करते समय कीबोर्ड हमारा बहुत समय बचाता है, इसलिए दिए गए शॉर्टकट से हमारा काम आसान हो जाता है। और कीबोर्ड कीबोर्ड पर ऐसी ही शॉर्टकट कीज दी होती हैं जिन्हें हम F1 से F12 तक जो हमारा काम बेहद आसान कर देती हैं से वाकिफ़ हैं या उसका इस्तेमाल हम करते हैं। तो हम आज देखते हैं कि ये जो फंक्शंस की हैं इनका असली इस्तेमाल क्या है, कैसे हमारे काम आते हैं। जब हमने इनपुट इकाई में कीबोर्ड की बात की थी तब मैंने बात की थी एक से लेकर बारह फंक्शंस की होती हैं। तो देखिए जो ये F1 जो फंक्शन की है लगभग हर प्रोग्राम के लिए क्या करती है, हेल्प स्क्रीन को ओपन करने का कार्य करती है। तो F1 की का उपयोग हम क्या करते हैं, हेल्प को ओपन करने के लिए करते हैं। उसके बाद हमारे पास है F2, किसी भी फाइल या फोल्डर का नाम बदलने के लिए, उसे रीनेम करने के लिए हम F2 का उपयोग करते हैं। फिर हमारे पास है F3, किसी एप्लीकेशन में सर्च फीचर को ओपन करने के लिए, तो आपको कोई भी चीज़ सर्च करनी है तो आप F3 का उपयोग कर लेंगे। F4 का उपयोग जो हम करते हैं वह किसी भी विंडो को बंद करने के लिए, और इसके साथ साथ आप Alt plus F4 की का उपयोग कर कर आप किसी भी प्रोग्राम को बंद कर सकते हैं, विंडो को बंद कर सकते हैं। F5 का जो हम उपयोग करते हैं किसी विंडो या पेज को रिफ्रेश करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। आप देखते हैं सिस्टम कभी स्लो चल रहा है तो हमें रिफ्रेश करना हो तो हम F5 से रिफ्रेश कर देते हैं। और वैसे आजकल सिस्टम बहुत फास्ट हो गए हैं, हम विंडोज i7, i9 तक पहुंच गए हैं, तो रिफ्रेश की वैसे ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है। उसके बाद है F6 internet browser की एड्रेस बार पर कर्सर ले जाने के लिए इसका उपयोग होता है। आप जो एड्रेस बार पर अगर आपको कर्सर लेकर जाना है तो आप F6 का उपयोग करेंगे। F7 का जो उपयोग है वह एम एस वर्ड में speak check and grammar check, आपने स्पेलिंग चेक करनी है कि स्पेलिंग सही है या नहीं, उसके नीचे लाल लाइन आ जाएगी, या ग्रामर चेक है या नहीं, ब्लू लाइन ग्रीन लाइन आ जाएंगी। तो वो लाइनें जो आती हैं उन्हें दूर करने के लिए या वो ऑप्शन को एक्टिव करने के लिए हम F7 का उपयोग करते हैं। F F8 का जो उपयोग है वो computer ऑन करते समय बूट मेन्यू पर जाने के लिए हम F8 का उपयोग करते हैं, F plus eight का उपयोग करते हैं। F9 MS word में किसी डॉक्यूमेंट को रिफ्रेश करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। आप देख रहे हैं डॉक्यूमेंट सही से रेस्पॉन्स नहीं कर पा रहा है, बहुत धीरे काम कर रहा है, आप कर्सर जा रहे हैं, कर्सर नहीं हिल पा रहा है, तो F9 का आप उपयोग करेंगे। आउटलुक में ईमेल सेंड और रिसीव करने के लिए भी हम F9 का उपयोग करते हैं। चलिए उसके बाद है हमारे पास F10। तो किसी एप्लीकेशन में मेन्यू बार ओपन करने के लिए F10 का उपयोग किया जाता है। जैसे कि माउस का राइट क्लिक होता है उस प्रकार ही F10 काम करता है। F11 जो है वो इंटरनेट ब्राउजर को फुल स्क्रीन मोड पर ले आता है। छोटा सा हो, जैसे मैं आपको बताऊं, अब मैं अगर इसको छोटा कर दूं और इसको वापस से बड़ा करना हो, पूरी स्क्रीन पर फैलाना हो, तो मैं किसका उपयोग करूंगा, F11 का। अंतिम लास्ट F12 Microsoft word में सेव एज डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए, मतलब आपको चीज़ को सेव करना है, सेव एज करना है, आपको PDF के रूप में सेव करना है, JPG के रूप में सेव करना है, या किसी अदर फॉर्मेट में आपको सेव करना है, 2003 में, 2007 में, 2010 में, तो उसके लिए आप F12 का उपयोग करते हैं।